Hello students, welcome to my channel, NCRT expert. Today we are starting a new exercise, 11.4. It is from class 7th maths. वोर chapter हमारा चल रहा है, 11 number chapter, perimeter area. Now very first question is, a garden is 90 meter long, a garden है. इसकी length है 90 meter. और ये 75 meter है. एक रास्ता बनाया हुआ है, जो की 5 meter चूड़ा है. कहां बना रख्या है रास्ता? आउट साइड, तो आपको ध्यान में रखना है. जो आपके examples थे, इनके अंदर तो आपकी जो figures हैं, वो बना रख्ये थे. लेकिन यहाँ पे आपको figure खुदी ड्रॉप करने हैं. तो आप question की statement को ध्यान से करेंगे, उसके बाद इसका solution करेंगे. तो यहाँ पे जो रास्ता बना हुआ है, वो कहां पे है? रास्ता बाहर है, चारों तरफ है. Find the area of the path. Find the area of the garden in hectare. जो garden का area है, उसको hectare में निकालना, यह second part है. पहला part हमारा क्या है? यह जो path बना हुआ है, उसका हमने area निकालना. तो सबसे पहले हम इसके लिए एक figure draw करेंगे. क्योंकि figure बनाने के बाद, आप इसका easily solve कर पाएंगे. इसको अब. E, B, C, D. यह क्या represent कर रहा है? यह यहाँ पे आपका garden represent कर रहा है. और इसके चारों तरफ, जो यह shaded portion है, यह क्या represent करता है? यह represent करता है garden के चारों तरफ, जो रास्ता बना हुआ है, जो की 5 मीटर चोड़ा है. तो अब हमने क्या करना है? जो area निकालना है, इस path का, वो कैसे निकालनेंगे? सबसे पहले हम P, Q, RS का area निकालनेंगे. जो बाहर वाला area है, उसमें से हम अंदर वाला area निकलेगा, उसको minus कर देंगे. तो हमारा जो shaded portion है, जो रास्ता बना हुआ है, उसका area आ जाएगा. A, B, C, D represents garden. A, B, C, D garden को रिप्रेजेंट करता है, shaded portion रिप्रेजेंट करता है, जो रास्ता बना हुआ है, फाइव मीटर चोड़ा रास्ता बना हुआ है, जो garden के बाहर, चारों तरफ. area of path will be equal to area of rectangular reason, P, Q, R, S, P, Q, R, S में से हम क्या करेंगे, जो A, B, C, D है, इसका area निकला है, उसको minus कर देंगे, ठीक है, जो अंदर वाले का area है, इसको हम easily निकाल सकते हैं, क्योंकि इसकी एक side 90 meter है, एक side है 75 meter, ठीक है, area of rectangle, A, B, C, D, यह हम easily निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारी sides दे रखी है, 90 to 75, यह जाएगा, 6,750 meter square, लेकिन हमें P, Q, R, S, इसका area कैसे निकालेंगे, यहां से हमारी यह 90 meter है, ठीक है, यह जो C, D है, यह हमारी 90 meter है, ठीक है, अब यहां से भी 5 meter चोड़ा है, ठीक है, और यहां से भी 5 meter चोड़ा है, ठीक है, तो 5 यहां पे add हो जाएगी, 5 यहां पे add हो जाएगी, 90 में 5 यहां पे add हो जाएगी, 95 और यहां भी 5 एड हो जाएगी, 100 हो जाएगी, इसी तरह से उपर भी 5 एड होगी, ठीक है, और निचे भी 5 एड होगी, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, 75 में 5, 5, 10 एड हो जाएगा, 85 हो जाएगी पी क्योट, तो पी क्योट हमारा कितना हो जाएगा, फाई यहां से एड हो गया, फाई यहां से एड हो गया, और 90 है, तो कितना हो जाएगा, 100 मीटर हो जाएगा, ठीक है, अब पी आर कितना हो जाएगा, पी आर, फाई यहां से एड हो जाएगा, फाई यहां से एड हो 75 है तो कितना हो जाएगा 85 हो जाएगा PR विल बी 85 अब हम निकाल सकते हैं P के वारेस का एरिया 100 इंटू 85 यह जाएगा 8500 मीटर स्केर अब हम निकाल सकते हैं area of path area of P के वारेस minus area of ABCD पी के वारे इसका एरिया कितना है 8500 इसमें से हम ABCD का जो एरिया है 6750 इसको माइनस कर देंगे यह आ जाएगा हमारा 1750 मीटर स्किया यह हमारा क्वेश्चन का फॉर्स्ट पार्ट है अब हमने निकालना क्वेश्चन का सेकिंड पार्ट एरिया ओफ गार्डन इन हेक्टिएर तो हमारा जो गार्डन है इसका एरिया कितना है इसका गार्डन तो 19 to 75 मल्टिप्लाइ करके आएगा हमारा यह हमारा 6750 ठीक है तो इसको हम हेक्टियर में कैसे कनवर्ट करेंगे टैन थाउजं meter square किसके equal होता है one hectare के one meter square कितना हो जाएगा one upon ten thousand hectare के equal हो जाएगा ठीक है और हमने निकालना है seven sixty seven hundred fifty meter square तो यह हो जाएगा one upon ten thousand into इस तरह से निकालना है इसको तो यह आजाएगा zero point six seven five hectare अर्में आबारा क्वेशन नमबर two a three meter wide path runs outside and around a rectangular park of length one twenty five meter and breadth sixty five meter find the area of the path तो यहाँ पे जो रास्ता है वो कहाँ बना हुआ है रास्ता बाहर बना हुआ है और चारों तरह बना हुआ है और जो rectangular park है उसकी length है one twenty five meter और breadth है sixty five meter तो जैसे हमारा question first गया है ऐसे हमारा question second जाएगा find the area of the path हमें path का area निकालना है A, B, C, D represents the park A, B, C, D क्या है पार्क को represent करता है और यहाँ पे हमारा जो A, B है वो कितना है one twenty five meter है ठीक है और A, C कितना है यहाँ पे sixty five meter है तो हमें इसके length और breadth दे रखी है जो हमारा rectangular park है और जो इसके चारों तरफ जो outside है shaded portion है यह क्या है यहाँ पे रास्ता है कितना चोड़ा रास्ता है यह three meter three meter wide path बना हुआ इस park के चारों तरफ तो इस shaded portion का हमने क्या निकालना है area निकालना है जो path है तो कैसे निकाल लेंगे P, Q, RS का area निकाल लेंगे उसके बाद हम A, B, C, D का area निकाल लेंगे बाहर वाले area में से हम जो अंदर वाला area उसको minus कर देंगे तो यह बीच का जो रास्ता है इसका हमारा area आजाएगा area निकालनेंगे area of P, Q, RS तो P, Q, RS का area निकालने के लिए हमें P, Q की भी need होगी और P, R की भी need होगी तो हमें निकालने पड़ेंगे तो P, P, Q यहाँ पे हमने निकालना है यह हम RS भी लिख सकते हैं P, Q भी लिख सकते हैं पी क्यों लिखें या आर एस लिखें सेम मैटर है 125, 3 प्लस 3 यहाँ पे यह जो 125 है ठीक है इसके बाद हमारा जो यह 3 है यह भी एड़ होगा इस साइड यह 3 है यह भी एड़ होगा तो यह हो जाएगा 125 प्लस 3 प्लस 3 कितना हो जाएगा 131 मीटर इसी तरह से हम P, R ले सकते हैं या Q, S ले सकते हैं आप इनमें से कोई भी लिख सकते हैं तो यह हो जाएगा हमारा कितना है यह हमारा 65 है यहाँ से भी 3 जुड़ेगा यहाँ से भी 3 जुड़ेगा तो 65 में 6 जुड़ जाएगे तो यह हो जाएगा 71 meter अब हम PKWRS का area निकाल सकते हैं क्योंकि हमारे पास sides आ गई है इसकी 130 meter और 71 meter area of PKWRS 131 और 71 के हम multiply कर देंगे तो यहाँ पर आप side mark rough work करेंगे जैसे 131 को 71 से multiply किया और इसका answer आ गया हमारा 9301 meter square area of ABCD हमें इसकी sides दे रखी है A भी दे रखी है हमारे 125 और AC हमारे 65 दुनों को multiply कर देंगे 125 को भी और 65 को भी तो यहाँ जाएगा 8125 meter square अब हमने क्या करना है पात का area निकालना है PKWRS का area है उसमें से हम minus करेंगे ABCD का area तो यह आजाएगा हमारा area of path 1176 meters के हमारा answer आजाएगा तो जो हमारा question number first और second है दोनों बिल्कुल सेम है आपको गर एक question आजाएगा तो second आप easily कर सकते है now question number third is a picture is painted on a cardboard 8 cm long and 5 cm wide such that there is a margin of 1.5 cm along each of its side एक cardboard है उसकी लंबाई दे रखिया 8 cm और 5 cm वो चोड़ा है उसके उपर एक picture बना रखिया picture के चारों तरफ space बच जाता है जिसको margin बोलते हैं 1.5 cm चारों तरफ margin बचा हुआ है हमें निकालना है total area of margin कि margin का total area क्या है तो सबसे पहले इस question में लेड होती है कि हम pixel ड्रॉक रहे है इसके लिए figure ड्रॉक रहे है उसके बाद ही हम इस question को शुरू करेंगे तो यह यहाँ पे मैंने cardboard show किया है P, Q, R, S क्या है यहाँ पे यह cardboard है और इसके अंदर A, B, C, D यह एक picture बनी होई है और picture के चारों तरफ जो यह shaded portion है यह क्या represent करता है यह margins जो बच जाते हैं चारों तरफ वो show करता है ABCD represents the picture ABCD picture represent करता है P, Q, R, S represents the total cardboard P, Q, R, S यह total cardboard है जिसके उपर picture बना रखी है और picture ABCD है तो चारों तरफ जो space बचा हुआ है यह क्या है यह margins है left around the picture जो picture के चारों तरफ बच जाता है जो space बच जाता है तो हमें इसका area निकालना है तो अगर हम total sheet है जो हमारे cardboard sheet है उसका area निकाल लें और picture का area निकाल लें तो हम cardboard में से cardboard के area में से picture का area minus कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएंगे margins आ जाएंगे area of margin is equal to area of pkrs pkrs क्या है यहाँ पे cardboard जो हमारा total cardboard है minus area of ABCD जो हमारी picture बनी होई है तो हमें क्या दिरख्या cardboard की length और bread दे रख्या है तो cardboard की length कितनी दे रख्या है हमें 8 और bread कितनी दे रख्या है 5 तो यह तो हम easy ले निकाल सकते हैं 8 into 5 करके 40 आ जाएगा लेकिन हम ABCD का कैसे निकाल लेंगे इसके लिए हमें क्या चाहिए AB चाहिए इसके लिए हमें और इसके लिए हमने AC भी चाहिए हमें length भी चाहिए picture की और bread भी चाहिए अब length कैसे निकलेगी यह जो total length है P क्यों यह 8 है और जो इस side में है यह 1.5 है यहां से भी 1.5 है तो दुनों तरब से 1.1.5 घट जाएगा 8 में से 3 घट जाएगा तो 5 बच जाएगा तो A भी कितना आजाएगा 5 cm आजाएगा अब हमने निकाल नहीं है इस picture की चोड़ाई AC अब total उपर से निचे तक cardboard कितना है 5 cm है 5 cm है यह यहां पे सारी चीज़े cm में है तेक है उपर से निचे तक total 5 cm है cardboard लेकिन उपर भी 1,5 cm बचा हुआ है margin निचे भी 1,5 cm बचा हुआ है तो picture कितनी हो जाएगी केवल 2 cm है जाएगी 1,5 में से कट जाएगा 1,5 में से 3 कट जाएगा तो कितना बच जाएगा यहां पे यह केवल 2 बच जाएगा और यहां पे यह कितना बच जाएगा 8 में से 1,5 यहां से कट जाएगा 1,5 यहां से कट जाएगा यह 5 बच जाएगा तो picture की जो length है वो 5 है और breadth कितनी है 2 है अब हम इसका area निकाल सकते है 5 into 10 आजाएगा और total cardboard का कितना आजाएगा 8 into 5 40 हो जाएगा तो cardboard कितना है 40 cm square है और picture का area कितना है 10 cm square है तो area of margins निकाल सकते है 40 में से 10 minus कर देंगे 30 cm margins का area आजाएगा Now question number 4 A veranda of width 2.25 meter is constructed all along outside a room यहाँ पे room के बाहर है यह veranda which is 5.5 meter long and 4 meter wide Find the area of veranda तो इसके लिए सबसे पहले हम picture draw करेंगे उसके बाद हम question शूरू करेंगे तो यहाँ पे room के लंबाई दे रखे 5.5 meter और जो room की चोडाई है वो है 4 meter तो room का तो हम area निकाल सकते हैं 5.5 को 4 से multiply कर देंगे यह जहेगा हमारा 22 meter square लेकिन जो veranda है चारों तरफ है room के चारों तरफ है उसकी width देर के 2.25 meter तो हम कैसे निकाल लेंगे वेरंडा का area तो सबसे पहले आप इसकी figure को समझेंगे उसके बाद इसका solution करेंगे A, B, C, D यहाँ पे room को represent कर रहा है लंबाई है 5.5 meter और चोड़ाई है 4 meter और इसकी चारों तरफ जो shaded portion है यहाँ पे वेरंडा है और इसकी चोड़ाई है 2.25 meter और यह room के चारों तरफ है तो चारों तरफ से यह 2.25 meter wide है तो वेरंडा कैसे निकाल लेंगे हम वेरंडे का area P, Q, RS का area निकाल लेंगे उसमेंसे हम room का area minus कर देंगे तो यह जो shaded portion है जो वेरंडा को represent करता है इसका area हो जाएगा अब हमें P, Q, RS का area कैसे निकालना है इसका area निकालने के लिए हमें क्या चाहिए पी क्यों चाहिए और पी आर चाहिए तो पी क्यों कैसे निकलेगा यह हमारा 5.5 मीटर है यह यहाँ पे कितना है 2.25 है ठीक है और यह यहाँ पे कितना है 2.25 है ठीक है तो यह एड हो जाएगा 5.5 प्लस 2.25 प्लस 2.25 ये दोनों मिलके कितने हो जाएंगे 4.5 5.5 प्लस 4.5 कितना आ गया 10 मीटर आ गया अब ये तो हो गई P क्यों अब हमें निकालनी है PR AC कितनी हमारी 4 है अब AC अगर हमारी 4 है तो उपर से यहां से भी 2.25 है और निच्चे यहां भी 2.25 है तो 4 के अंदर 2.25 प्लस 2.25 दो बार एड हो जाएगी उपर से भी और निच्चे से भी तब ही तो हमें PR मिलेगी तो ये एड होके कितना हो जाएगा हमारा 4.5 हो जाएगा और दोनों के एड करेंगे 4 प्लस 4.5 को तो 8.5 आ गया अब निकाल सकते हम PQRS का एरिया PQ आ गया हमारा 10 और PR आ गया हमारा 8.5 तो ये हो जाएगा 10 इंटू 8.5 85 मीटर स्केर ABCD का एरिया निकाल लेंगे रूम का यहाँ पर क्या है ABCD रूम लिख सकते हैं आप यहाँ पर 5.5 इंटू 4 यह जाएगा 22 मीटर स्केर तो वेरंडे का एरिया कितना हाँ जाएगा PQRS कितना है 85 है और ABCD कितना है 22 है यह जाएगा 63 मीटर स्केर नाव पर्शन नमबर 5 एपाथ 1 मीटर वाइड इस बिल्ट अलोंग दा बोर्डर एड इंसाइड ए स्केर गार्डन ओफ साइड 30 मीटर यह कोश्चन आपका डिफरेंट है क्योंकि इसके अंदर जो पाथ बना हुआ है वो इंसाइड है अंदर है वो इस स्केर गार्डन ओफ साइड 30 मीटर और जो हमारा यहाँ पे गार्डन बना हुआ है वो 30 मीटर साइड दे रखी है वो एक square garden है, find the area of the path, दो part हैं इस question के, पहले तो हम path का area निकाल लेंगे, उसके बाद हम निकाल लेंगे, cost of planting grass in the remaining portion of the garden at the rate of rupees 40 per meter square, second portion में क्या करना है, जो path को छोड़कर area बच जाता है garden का, उसके अंदर grass लगानी है, उसकी हमने cost निकालनी है, तो सबसे पहले हम इसके लिए एक figure ड्रॉ करेंगे, जो हमारा fourth question का second part बचा हुआ था, cost of cementing the floor of veranda, तो यहाँ पे जो हमारा total area आया है, veranda, यह हमारा 63 meter square है, और one meter square का cost है, यहाँ पे 200 per meter square, तो total cost आजाएगी यहाँ पे 12,600 rupees, यह हमारा question four का second part है, अब है हमारा question number five, सबसे पहले हम figure से को समझेंगे, उसके बाद इसका solution करेंगे, A, B, C, D, यह क्या शोकर है, represents the garden, कैसा garden है, square garden है, ठीक है, और इसके अंदर, जो shaded portion है, वो क्या represent कर रहा है, इट represents path inside the garden, तो area पात निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले हम इसका पूरे का area निकाल लेंगे, ठीक है, फिर हम निकाल लेंगे P, Q, RS का area, ABCD के area मैंसे हम P, Q, RS का area माइनस कर देंगे, तो हमारे पास आजाएगा, इस path का area, तो हमें ABCD, इन sides का हमें पता है, लेकिन जो ये वाली sides है, P, Q, PR, इन sides का हमें पता नहीं है, तो पहले हम इन sides का, इन sides को निकाल लेंगे, उसके बाद हम P, Q, RS का area निकाल लेंगे, तो P, Q कितना हो जाएगा हमारा, ये total हमारा कितना है, 30 है, यहां से भी 1 मीटर चोड़ा है, ठीक है, और यहां से भी 1 मीटर चोड़ा है, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, 1 मीटर यहां से घट जाएगा, 1 मीटर यहां से घट जाएगा, तो P कितना आजएगा, 28 आजएगा, 30-1-1, 28 मीटर, उगर एक साइड भी निकाल लेते हैं तो हमें दूसरी साइड निकालने के यहाँ पर कोई नीड नहीं है क्योंकि जब garden square sheep का है तो हमें इसकी second side निकालने की नीड नहीं है और रास्ता भी चारों तरह one meter wide है area of a b c d a b c d ka area निकाल सकते हैं square स्केर गार्डन है 30 मीटर इसकी साइड दे रखी है तो 30 का स्केर इस इक्वल चु कितना हो जाएगा 30 इंटू 30 900 मीटर स्केर हो जाएगा अब हम निकाल लेंगे पी के वारेस का एरिया यह हमारा 28 मीटर आ जाएगा तो एरिया उपी के वारेस 28 का स्केर तो 28 इंटू 28 आप अब हमारे पास ABCD का एरिया है PQRS का एरिया है माइनस कर देंगे यह हमारा पात का एरिया निकल जाएगा एरिया पात आ जाएगा 900 मेंसे हम 784 को माइनस कर देंगे 116 मीटर स्केर एरिया आ जाएगा पात का सेकिंड पार्ट में हमने क्या करना है जो गार्डन है हमारा PQRS इ इसका ही यह कितना है, 784 मीटर स्केर है, तो इसके उपर हमने कोस्ट निकाल लिए है, टोटल कोस्ट और प्लांटिंग ग्रास इंदा गार्डन, तो 784 के उपर निकलेगी कोस्ट, पर मीटर स्केर कितना कोस्ट है, 40 है, तो 784 को हम 40 से मल्टिप्लाई कर देंगे, यह आज़ेगा 31,360 रुपीज टोटल कोस्ट आज़ाएगी गार्डन के अंदर ग्रास लगाने की तो आप 784 को 4 से मल्टिप्लाई करेंगे बाद में 0 एड कर देंगे ठीक है यह exercise थोड़ी सी लंबी है इसलिए मैं आपको यह exercise दो पार्ट्स में कराऊंगी आज मैं आपको 5 questions करा रहे हूँ नेक्स्ट मैं वीडियो में मैं आपको इसके 6 से लेकर 11 तक questions कराऊंगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को subscribe करें अगर आपको इनकी notes चाहिए तो description box में link दिया हुआ है आप वहाँ से इनको download कर सकते हैं Thank you